हेलो दोस्तों, आपके ढेर सारे कमेंट्स ने मुझे data scientist के टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाने में मजबूर ही कर दिया। Thank you दोस्तों, आप सभी ने कमेंट्स में इतना अच्छा रिस्पांस दिखाया। दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा कि डेटा क्या होता है, data scientist का काम क्या होता है, data scientist में स्कोप कितना है, data scientist बनने के लिए आपके अंदर कौन-कौन सी स्किल्स होनी चाहिए, data scientist बनने के लिए कौन सा एजुकेशन लेना पड़ेगा, यानी कौन सा कोर्स करना पड़ेगा, उस कोर्स की कितनी फीस आएगी और कितना टाइम लगेगा एक data scientist बनने के लिए। और एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि data scientist बनने के बाद आप कहाँ-कहाँ पर जॉब कर सकते हो और आपकी सैलरी कितनी होगी। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और डिटेल में जान लेते हैं data scientist के टॉपिक पर। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि डेटा क्या होता है, data scientist का काम क्या होता है और data scientist के करियर में कितना स्कोप है। दोस्तों, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि डेटा किसे कहते हैं, तो दोस्तों आप ऐसा जवाब दोगे कि जो इंटरनेट प्रोवाइडिंग कंपनीज है वो हमें पर डे 1.5 जीबी डेटा यूज करने के लिए देते हैं, उसको हम लोग डेटा कहेंगे। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। आज इस दुनिया में जितनी भी चीजें अवेलेबल है सब एक प्रकार का डेटा है। आपके फोन में जितने भी फोटोज वीडियोस है वो सभी डेटा है। आज इंटरनेट पर जितनी भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो सभी डेटा है। बड़ी-बड़ी कंपनीज यानी Google, Yahoo, Twitter, Microsoft, IBM, Amazon, Flipkart, Visa, Facebook, Uber, Dell, Bing etcetera, इसके जैसे लाखों करोड़ों और कंपनीज है और बड़ी-बड़ी कंपनीज इन्हीं डेटा का इस्तेमाल लेकर आज पैसे कमा रही है। क्योंकि दोस्तों आज के समय में डेटा ही इम्पोर्टेंट है। और मैं आपको बताता हूं कि जिसके पास सबसे ज्यादा डेटा रहेगा और वही पर्सन इस दुनिया में सबसे ज्यादा पैसे कमाएगा। दोस्तों आपके नॉलेज के लिए बता देता हूं कि 2018 के सर्वे के अनुसार गूगल पर हर एक मिनट में 3.8 मिलियन सर्चेस किए जाते हैं, 4.33 मिलियन यूट्यूब पर वीडियोस देखी जाती है, 159362760 मेल्स भेजे जाते हैं, four million seventy three thousand times Twitter पर ट्वीट किया जाता है और 49,000 फोटोज इंस्टाग्राम पर अपलोड की जाती है। तो दोस्तों कभी आपने ऑब्जर्व किया कि ये सब क्या चल रहा है? दोस्तों आज टेक्नोलॉजी का वर्ल्ड है, आज हर एक मिनट में इतना सारा डेटा हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो डेटा हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं जाकर स्टोर हो रहा है और ये सभी डेटा दोस्तों जाकर सेव हो रहा है डेटा सेंटर्स के अंदर। जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है उनका खुद का डेटा सेंटर होता है जिसके अंदर सभी लोगों का डेटा स्टोर किया जाता है। लेकिन दोस्तों ये जितना आसान दिखता है उतना आसान नहीं है। एक पर्सन का डेटा स्टोर करना काफी ज्यादा आसान लगता है, लेकिन लाखों करोड़ों मिलियन और बिलियन लोगों का डेटा स्टोर करने के लिए बड़े-बड़े data scientist की जरूरत पड़ती है। वो क्यों, मैं आपको आगे बताता हूँ। और दोस्तों आज 2020 21 है। आज हर एक सेकंड में करोड़ों अमाउंट का डेटा इंटरनेट पर प्रोड्यूस किया जाता है, चाहे वो डेटा फोटो इंटरनेट पर अपलोड करने से हो, चाहे वो इंस्टाग्राम पर रील बनाने से हो, चाहे वो व्हाट्सएप पर स्टेटस डालने से हो। आज हम किसी न किसी तरीके से इंटरनेट पर डेटा प्रोड्यूस कर रहे हैं। आज किसी न किसी तरीके से लाखों करोड़ों लोग इंटरनेट पर अपना डेटा पब्लिश कर रहे हैं और हर एक साल में पूरी दुनिया में 400 प्लस जेटा बाइट का डेटा प्रोड्यूस किया जाता है। आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि वन जेटा बाइट में वन बिलियन टेराबाइट्स इतना डेटा होता है। मतलब 400 प्लस जेटा बाइट डेटा को स्टोर करने के लिए हमें 480 बिलियन वन टीबी हार्ड ड्राइव की जरूरत पड़ेगी और ये वैल्यू दिन पर दिन बढ़ती जाएगी। और आज हम या फिर गूगल या फिर बड़ी-बड़ी कंपनीज यूजर का डेटा स्टोर करने के लिए magnetic and optical data storage system का यूज करती है, लेकिन ये तरीका मुश्किल से और 100 साल तक चलेगा और उसके बाद हमारे पास इतना ज्यादा अमाउंट का डेटा होगा जो डेटा स्टोर करने के लिए ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस काम नहीं आएंगे। और दोस्तों आपको पता होगा कि इंटरनेट पर हमारा डेटा 0 एंड 1 के फॉर्म में स्टोर किया जाता है, यानी बाइनरी नंबर्स में स्टोर किया जाता है। और गूगल, याहू जैसे बड़े-बड़ी कंपनीज डेटा स्टोर करने के लिए डेटा सेंटर्स का यूज करती है, लेकिन इन डेटा सेंटर्स को चलाने के लिए काफी मात्रा में एनर्जी और पैसे खर्च होते हैं। और जिस स्पीड से हम लोग इंटरनेट पर डेटा अपलोड कर रहे हैं उस स्पीड को देखते हुए आने वाले फ्यूचर में हमें बहुत ही ज्यादा data scientist की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों data scientist के करियर में स्कोप आने वाले समय में और भी ज्यादा बढ़ने वाला है। पुराने जमाने में दोस्तों डेटा को स्टोर करने के लिए प्लास्टिक के पॉलिथीन का यूज किया जाता था। उसके बाद दोस्तों सीडी ड्राइव्स आई, उसके अंदर भी दोस्तों प्लास्टिक की थिन पॉलीथीन में हमारा डेटा स्टोर होता था। फिर धीरे धीरे दोस्तों मेमोरी कार्ड्स आए, जिसके वजह से साइज और भी कम हुआ और डेटा और ज्यादा मात्रा में उसके अंदर स्टोर करना पॉसिबल हुआ। और ऐसे ही समय समय पर हर एक डेटा स्टोरेज डिवाइस अपडेट होते जा रहे हैं। तो दोस्तों आने वाले समय में और न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आएंगी और बहुत ही कम स्पेस में हम लोग ज्यादा से ज्यादा डेटा को स्टोर कर पाएंगे। दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि एक data scientist का काम क्या होता है। दोस्तों इंटरनेट की वजह से दुनिया डिजिटल और हाईटेक हो चुकी है और आज हर दिन इंटरनेट पर करोड़ों अमाउंट का डेटा प्रोड्यूस किया जाता है। तो दोस्तों इस डेटा को इकट्ठा करना, फिर इसमें से काम का डेटा निकालना और फिर इस डेटा को कंपनी अपने फायदे में कैसे यूज करेगी इसके बारे में जानकारी एकत्रित करना और इस डेटा को मैनेज करने का काम data scientist का होता है। जैसे दोस्तों अगर लाखों या फिर करोड़ों लोगों ने इंस्टाग्राम पर अकाउंट क्रिएट किया है तो दोस्तों इन्होंने क्या किया है, इंस्टाग्राम पर अपनी सारी इंफॉर्मेशन पब्लिश की है। तो इंस्टाग्राम के जो भी data scientist होंगे वो क्या करेंगे, सभी लोगों का डेटा इकट्ठा करेंगे उसमें से सब लोगों का नाम, उनका मोबाइल नंबर, उनका जीमेल एड्रेस, उनका एज, उनका इंटरेस्ट और उनका जेंडर सब सेपरेट करेंगे। फिर दोस्तों इस सेपरेट किए हुए डेटा को एक जगह पर स्टोर करेंगे और यहाँ पर सिर्फ एक पर्सन का डेटा नहीं होगा, मिलियन बिलियन पर्सन का डेटा होगा। अभी क्या होगा कि इंस्टाग्राम को पता है कि इस पर्सन को किस चीज में इंटरेस्ट है या फिर इसका मोबाइल नंबर क्या है, तो दोस्तों उस डेटा के हिसाब से इंस्टाग्राम उस पर्सन को एडवर्टाइजमेंट दिखाएगा। अगर ये पर्सन ज्यादातर जिम के वीडियोस देखता है या फिर फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस देखता है तो इंस्टाग्राम के data scientist को पता है कि इसको जिम में इंटरेस्ट है, तो दोस्तों उसको इंस्टाग्राम के प्लेटफॉर्म पर जिम से रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट दिखेगी, चाहे वो जिम के इक्विपमेंट्स के एडवर्टाइजमेंट हो, टी शर्ट या फिर स्पोर्ट्स शूज के एडवर्टाइजमेंट हो, या फिर जिम प्रोटीन के प्रोडक्ट्स के एडवर्टाइजमेंट हो। इसी तरीके से अगर आप ज्यादातर लोन से रिलेटेड वीडियोस देख रहे होंगे तो दोस्तों कंपनीज को पता चल जाता है कि आपको लोन की जरूरत है, तो दोस्तों आपको क्रेडिट कार्ड के ऑफर, लोन से रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट शो की जाती है। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप सिर्फ गूगल पर जाकर सर्च भी करोगे best car under 10 lakh rupees budget, फिर इसके बाद इंटरनेट पर आपको हर जगह पर कार बाय करने के एडवर्टाइजमेंट दिखेंगे, या फिर आप अमेज़न पर जाकर किसी प्रोडक्ट के बारे में सर्च करते हो जैसे डीएसएलआर, तो दोस्तों आपको हर जगह पर उस डीएसएलआर की एड दिखेगी। तो दोस्तों इस प्रकार से कंपनी आपने सर्च किए हुए डेटा को स्टोर करती है और उसी डेटा का इस्तेमाल लेकर आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाती है। और सिर्फ एडवर्टाइजमेंट से ही वो पैसे नहीं कमाते, बहुत सारी तरीके से आपको टारगेट किया जाता है और अलग-अलग तरीके से आपके जरिए पैसे निकाले जाते हैं। और ये बड़ी-बड़ी कंपनीज data scientist को इस काम के लिए हायर करती है। तो दोस्तों इस प्रकार से लोगों को टारगेट किया जाता है और उनको एडवर्टाइजमेंट दिखाकर इंस्टाग्राम जैसे कंपनीज पैसे कमाती है। तो दोस्तों अलग-अलग इंसान का अलग-अलग इंटरेस्ट रहेगा, तो हर एक इंटरेस्ट के कैटेगरी वाइज सबको डिवाइड किया जाता है, फिर उस डेटा के अनुसार उनको एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है और ये कंपनी मिलियन और बिलियन डॉलर कमा लेते हैं। तो दोस्तों इस डेटा को प्रॉपर वे से स्टोर करने के लिए data scientist की जरूरत पड़ती है और इन्हीं डेटा को मैनेज करने का काम data scientist का होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको पता चल गया होगा कि data scientist का काम क्या होता है। अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि एक data scientist बनने के लिए आपके अंदर कौन-कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। तो दोस्तों आपको data science के फंडामेंटल्स पता होने चाहिए, स्टैटिस्टिक्स में आपका इंटरेस्ट होना चाहिए, प्रोग्रामिंग नॉलेज आपको आनी चाहिए, डेटा विजुअलाइजेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए, मशीन लर्निंग की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए और आपको ज्यादातर पढ़ा लिखा होना चाहिए, आपको डेटा को मैनेज करना आना चाहिए, आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, आपके पास क्रिटिकल थिंकिंग होनी चाहिए, आपके पास सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की अच्छी समझ होनी चाहिए। ये सभी स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए, तब दोस्तों आप एक data scientist बन सकते हो।
आइए अभी हम लोग जान लेते हैं कि data scientist बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ता है और क्या एजुकेशन लेना पड़ता है और data scientist बनने के लिए कितने रुपीस तक का खर्च आता है। दोस्तों, एक सक्सेसफुल data scientist बनने के लिए आपको टेंथ के बाद साइंस की स्ट्रीम में एडमिशन लेना है और साइंस की स्ट्रीम से आपको ट्वेल्थ पास आउट करना है, या फिर आपने गलती से कॉमर्स से ट्वेल्थ पास आउट किया है और आपको फ्यूचर में data scientist बनना है तो भी दोस्तों आप बन सकते हो। लेकिन रियल में data scientist बनने के लिए आपको साइंस की स्ट्रीम से ट्वेल्थ पास आउट करना है, लेकिन कॉमर्स का स्टूडेंट भी data scientist बन सकता है। और दोस्तों, अगर आपने साइंस से ट्वेल्थ पास आउट किया है और आप फ्यूचर में data scientist बनना चाहते हो तो उसके लिए आपको बीएससी कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी या फिर दोस्तों आपके पास एक इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। लेकिन इन सभी में से आपके पास बीएससी कंप्यूटर साइंस या फिर बीटेक की एक डिग्री हासिल होनी चाहिए। बीएससी कंप्यूटर साइंस या फिर बीटेक क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपको कंप्यूटर लैंग्वेजेस सीखने के लिए मिलती है। और दोस्तों data scientist का काम मेनली इंटरनेट से जुड़ा हुआ होता है, कंप्यूटर से जुड़ा हुआ होता है। तो दोस्तों आपके पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का नॉलेज होना काफी ज्यादा जरूरी है एक सक्सेसफुल data scientist बनने के लिए। तो दोस्तों आपको बीएससी कंप्यूटर साइंस कंप्लीट करना है और एक Software Engineer बनना है। अगर Software Engineer आप सक्सेसफुली बन जाते हो तो उसके बाद दोस्तों data scientist बनने के लिए कई सारे कोर्सेस मार्केट में अवेलेबल है, उसमें से कोई भी एक कोर्स आप कर सकते हो। उन कोर्सेज के नाम मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद आपको post graduation diploma in data science करना है। ये दो साल का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एक data scientist सक्सेसफुली बन जाते हो। अभी दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि एक कॉमर्स का स्टूडेंट कैसे data scientist बन सकता है। दोस्तों जैसे ही आपने ट्वेल्थ कॉमर्स से पास आउट की तो दोस्तों data scientist बनने के लिए आपको MBA in data scientist and data analytics का ये कोर्स करना है। ये तीन साल का कोर्स होता है, ट्वेल्थ के बाद भी आप कर सकते हो, या फिर अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो दोस्तों ग्रेजुएशन के बाद आप post graduation diploma in business analytics का कोर्स करके एक data scientist बन सकते हो। या फिर दोस्तों आप post graduation diploma in business analytics का कोर्स करके भी एक data scientist बन सकते हो। तो दोस्तों अलग-अलग प्रकार के कोर्सेस मार्केट में अवेलेबल है data scientist बनने के लिए। कोई भी एक कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद एक data scientist आप बन जाओगे। या फिर अगर दोस्तों आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो और आपने बीसीए का कोर्स कंप्लीट किया है, BCA and bachelor of computer application का कोर्स कंप्लीट कर लिया है, तो दोस्तों आप उसके बाद post graduation diploma in data science का कोर्स करके भी data scientist बन सकते हो। और दोस्तों एक data scientist बनने के लिए आपको पचास हजार से लेके साठ हजार रुपीज तक का खर्च आएगा। कोई कोई कॉलेजेस पांच लाख से दस लाख रुपए तक की फीस भी दोस्तों data scientist बनने के लिए चार्ज करते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि एक data scientist बनने के बाद आप कहाँ कहाँ पर काम कर सकते हो।
दोस्तों, एक सक्सेसफुल data scientist बनने के बाद आपको Amazon, Microsoft, Facebook, Google, Apple, Walmart, Flipkart etcetera जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है जो भी आईटी से रिलेटेड है, उन सभी कंपनीज के अंदर आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो और अपना करियर सेट कर सकते हो। एक data scientist को एज अ फ्रेशर बीस हजार से पच्चीस हजार रुपए तक की सैलरी दी जाती है, जिससे उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आता है। तो दोस्तों, एक data scientist को फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेके सेवेंटी थाउजेंड रुपीज तक की सैलरी दी जाती है और जिससे उसके पास पांच साल का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों एक data scientist को डेढ़ लाख रुपए से लेके पांच लाख रुपए तक की सैलरी भी बड़ी बड़ी कंपनीज प्रोवाइड करती है। अगर दोस्तों आपके पास अच्छा एक्सपीरियंस है, आपके पास अच्छी टेक्निकल स्किल्स है, तो दोस्तों आपको गूगल, याहू, माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज दस लाख रुपए भी हर महीना देने के लिए रेडी हो जाती है, क्योंकि आने वाले समय में data scientist की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। और दोस्तों आईटी फील्ड के अंदर दस लाख रुपए हर महीना कमाने वाले कई सारे जॉब्स है। और दोस्तों गूगल एंड फेसबुक जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज में हर एक एम्प्लॉय की सैलरी दस लाख रुपए के ऊपर ही होती है। तो सोचो एक सक्सेसफुल data scientist बनने के बाद आपकी लाइफस्टाइल कैसी होगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज आपको पता चल गया होगा कि data scientist में करियर कैसे करें। अगर आपके मन में अभी भी कोई प्रॉब्लम्स या फिर शंका है।